खबर आ रही है जयपुर से, congress विधायक दल की बैठक शुरू हो चुकी है। पी सी सी में मुख्यालय में congress के नेता पर्यवेक्षक भूपेंद्र हुड्डा, मुकुल वासनिक, मधुसूदन मिस्त्री पहुंचे हैं जयपुर। आपको बता दें गोविंद डोटासरा, ashok gehlot, sachinpilot सभी नवनिर्वाचित विधायक भी बैठक में पहुंचे हैं। congress ऑब्जर्वर भूपेंद्र हुड्डा और मुकुल वासनिक भी पहुंचे हैं। बैठक जारी है। तस्वीरें सामने आई जब हम आपको दिखा रहे हैं जब पहुंचे ये तमाम नेता। हालांकि सभी अभी बैठक में congress विधायक दल की ये बैठक पी सी सी। अब अपडेट आपको बता देते हैं। अपडेट ये है कि ये बैठक समाप्त हो गई है। ये बैठक समाप्त हो गई है, सभी बाहर निकले हैं। तस्वीरें सामने हम आपको दिखा रहे हैं। congress विधायक दल की बैठक खत्म हो गई है। तमाम विधायकों को बुलाया गया था जो जीते हुए विधायक हैं, जिनकी संख्या उनसठ। ये बैठक चल रही थी, वो बैठक अब खत्म हो गई है। तमाम बड़े नेता इस बैठक में मौजूद थे, सभी सीनियर ऑब्जर्वर्स भी यहाँ पहुंचे। लेकिन अभी जो जानकारी मिल रही वो यही कि ये बैठक जो चल रही थी वो फिलहाल समाप्त हो गई है। अब यहाँ से किसकी क्या भूमिका रहेगी इन सभी विषयों पर आपको बता दें कि चर्चा यहाँ पर चल रही थी। पर्यवेक्षक भूपेंद्र हुड्डा, मुकुल वासनिक, मधुसूदन मिस्त्री, गोविंद डोटासरा, ashok gehlot, sachinpilot, तमाम बड़े नेता और तमाम जीते हुए विधायक मौजूद थे। अब आने वाले वक्त में congress पार्टी राजस्थान में किस प्रकार से आगे जाएगी, क्या रणनीति होगी, साथ ही साथ में इन तमाम विषयों पर बातचीत चर्चा चल रही थी। शशि हमारे सहयोगी कनेक्ट हो गए फोन लाइन पर। बैठक क्या शशि समाप्त हो गई है? अगर समाप्त हो गई तो क्या इनपुट्स निकलकर सामने आए इस बैठक से?
करा करा चालू करिए।
मेरी आवाज मिल रही है आपको
जी आशीष, आवाज मिल रही है, सवाल दोहराएंगे।
शशि? ये बैठक समाप्त हो गई है क्या? अगर समाप्त हो गई तो क्या क्या जानकारियां निकलकर सामने आई हैं इस बैठक से जुड़ी हुई?
आशीष, बहुत थोड़ी देर बैठक चली है और एक औपचारिक बैठक कहा कह सकते हैं इसको।
हम्म
इस बैठक में सिंगल लाइन प्रस्ताव हुआ है, जो नेता प्रतिपक्ष होंगे या congress विधायक दल के नेता होंगे उसके नाम को तय करने के लिए उसके नाम को तय करने के लिए पार्टी आलाकमान को अधिकृत कर दिया गया है।
हम्म
एक लाइन के प्रस्ताव के बाद में अब ऑब्जर्वर पी सी सी चीफ के कमरे में बैठ गए हैं और कुछ विधायकों से चर्चा कर रहे हैं। जो विधायक अकेले में मिलना चाहते हैं ऑब्जर्वर से, उनको अलग से समय दिया जा रहा है और वो अपनी बात कह रहे हैं ऑब्जर्वर को कि आखिर वो क्या सोचते हैं, क्या नजरिया है, क्या चाहते हैं। जी
क्या संगठन स्तर पर भी आने वाले समय में हम बड़ा बदलाव देख सकते हैं?
देखिए, बदलाव कई तरीके के होंगे।
हम्म
अब अगर P C C chief govind singh dotasara को नेता प्रतिपक्ष की भूमिका में लाया जाता है तो संगठन में भी बदलाव देखने को मिलेंगे आपको, और अगर कोई दूसरा चेहरा नेता प्रतिपक्ष की भूमिका में आता है तब भी संगठन में कुछ तो बदलाव होंगे।
हम्म
लोकसभा चुनाव के नजरिए से संगठन को मुस्तैद किया जाएगा, क्योंकि कुछ नेताओं का कहना है कि अभी के चुनाव में संगठन की भी एक खामी ये रही कि मैनेजमेंट संगठन में सही तरीके से नहीं हो पाया और जो कम कम अंतर से हारी हुई सीटें थी उनको जीता जा सकता था, उनको अगर सही तरीके से मैनेज किया जाता, उनकी मॉनिटरिंग की जाती।
हम्म हम्म
तो अब इस काम पर फोकस पार्टी करेगी कि लोकसभा चुनाव को बेहतर तरीके से कैसे लड़ा जा सके। जी
ये जो विधायक पहुंचे थे, क्या सभी उनसठ विधायक उपस्थित थे इस बैठक में शशि?
नहीं आशीष, सभी विधायक नहीं पहुंचे, हालांकि कौन कौन से विधायक नहीं पहुंचे ये हम इस लिस्ट को देख करके बता सकेंगे, जो थोड़ी देर में congress से लेने की कोशिश करेंगे।
जी।
अभी पार्टी विधायकों की संख्या के ऊपर खुलकर बात नहीं रख रही, लेकिन कुछ विधायक नहीं आए हैं। जी आशीष,
विधायकों का फीडबैक कितना महत्वपूर्ण होगा नेता प्रतिपक्ष चुनने के लिए?
देखिए, जब इन्होंने सिंगल लाइन का प्रस्ताव सर्वसम्मति से बैठक में पारित कर दिया है तो अकेले में जो बातचीत करेंगे उसमें कुछ नामों का सुझाव दे सकते हैं, लेकिन वो इतनी अहमियत इसलिए नहीं रखता क्योंकि वहां सब एक राय थी।
जी। हम्म
राय जुदा जो लोग हैं वो अलग से अपनी बात कह सकते हैं, लेकिन जब उन्होंने सामूहिक बैठक में समर्थन कर दिया एक लाइन के प्रस्ताव का, तो उनकी बात को केवल सुझावात्मक स्तर पर देखा जा सकता है, कोई बहुत गंभीर कंसिडरेशन उनकी बात पर हो ऐसा नहीं दिखता है।
जी ठीक,
जी आशीष।
शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया आपका शशि मोहन शर्मा, हमारे वही सहयोगी जो कि इस बैठक को कवर कर रहे थे। उन्होंने पूरी जानकारी दी कि आखिर नेता प्रतिपक्ष का फैसला आलाकमान पर छोड़ा गया है और वन लाइनर एक प्रस्ताव जो है वो रख दिया गया बैठक में। अब ये बैठक एक औपचारिकता मात्र थी क्योंकि काफ़ी जल्दी ये बैठक समाप्त हो गई और अभी वन बाय वन मुलाकात का सिलसिला जो है चल रहा है। पर्यवेक्षक जो है वो पी सी सी चीफ के कमरे में है, ऐसी जानकारियां मिली हैं।